हलो जी गोड मॉनिंग गोड मॉनिंग गोड मॉनिंग गोड मॉनिंग क्लियर वाइस एंड वीडियो अगर क्लियर हो तम क्लास को शुरू करते हैं जी क्लास करते हैं दोस्तों आज हम बनने वाले हैं मद्य प्रदेश के अलावा सुबह जो हमारा भारत का भूगोल चल रहा है तो भारत के भूगोल में हमने कल देखाता वनों का वर्गी करण आज हम देखेंगे भारत की वन नीती और वनों की उत्पाद एबम उनकी उप्योगता के लिए हमारे सरकार द्वारा बनाए गई नीती जी हां रंकर जी देख परेमी जी जोती जी राहुल जी सबका बहुत बहुत स्वागत है यहां पर वनों के उत्पाद को लेकर हमको एक नीती बनाने की आवशक्टा पड़ती है क्योंकि अगर हम वन्निती ना बनाएं कई बच्चों को यह पता नहीं होता है वन्निती बनाई को जाती है वन्निती बनाने के बेचे रीजन क्या होता है कि वन्निती का नहीं बनाएंगे तो लोग अन्दादुन्द वनों का दोहन कर सकते हैं कटाई कर सकते हैं इसकी वज़े से वनों को बहुत ज़्यादा हानी पहुंच सकती है तो वनों के उत्पाद को तो वन उत्पाद में इनन की लकड़ी इमारती लकड़ी कास्ट ये कोईला के अत्रिक तो वन के अन्य उत्पाद जो हम को मिलते हैं उनके दोहन के लिए हम क्या क उत्पाद क्या है बिटा वन उत्पाद वनों से निकलने वाली ऐसी चीज है जो वनों के लिए तो वेस्ट हैं लेकिन हमारे लिए काम की है जैसे कि उसमें अगर आप देखोगे कि घास है तेल निकलता है कई अरंडी का तेल मानने के चलो लाख लाख भी एक प्रकार की राली है लाख है गोंद है यह सारी चीजे तो यहां पर आप देखोगे रंग शैद सब्जिया फल जड़े कंदमूल जो भी वनों से प्राफ्ट होता है उसके दोहन के लिए जिया उसके दोहन के लिए इन एडेक्शन टू फ्यूल वुड टिंबर एंड वुड कोल यानि कि कोई अब आज हम देखने वाले हैं दोस्तों कि इसमें से जो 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 प्राकृतिक अपनी कंपोनेंट है या प्राकृतिक जो भी हमारे पास उत्पाद हैं उनको हमने कैसे उसका नियम कानून बना रखा है ठीक है खंबकरी दाउल जी कैसे हैं बास के लिए अगर हम बात करें तो बास अगर आप देखें तो पहले एक प्रकार की जंगली घास हुआ करती थी बास लेकिन आज कल आप देखोगे तो इसका क्या होने लगा है एक प्रडक्शन होने लगा है किसके तोर पर वालजिक तोर पर ठीक है इससे बहुत पैसे कमाय जा रहे हैं बास मानसूनी प्रदेश में पाय जाता है और उसात वारसिक वरसा जहांपर डेढ़ सो सेंटीमीटर से दिखोती है वहाँ पर बास अच्छी क्वालिटी का और अच्छी क्वान्टिटी में ये इसका काम किया जाता है ठीक है कागर्स ददर लुगदी बिनाने के लिए इसका काम किया जाता है बहुत बढ़िया ठीक है डन ठीक है ओके डन सबानन्दित है बहुत अच्छी बात है तो टोकरी बनाना छाजन निर्माड कागर्स ददर लुगदी बिनाने में इसका किया जाता है दिसंबर 2017 में भारतिय वना दिन्यम 1927 में संसोदर करके बास को वरक्ष की स्रेणी से हटा कर घास की स्रेणी में कर दिया गया था अब बंबू की बात करें तो बंबू कई चीजों के लिए उपियोगी है और बंबू कई चीजों के लिए उपियोगी सो से 210 कितने बिटा सो से 210 वर किलोमीटर वन के चेतर में पाए जाता है और इसका वार्ष उत्पादन कितना है तो 4 मिलियन है कितना है चार मिलियन है बहुत अच्छे लिग दीजिए भारत के इसाब से कॉस्चन पूछा जाएगा तो सो से अधिक टाइप की वेराइटी यहां पर पाए जाती है और अगर आप देखेंगे तो यहां पर बिल्कुल क्लियर कट है कि वार्ष उत्पादन हमारा कितना है चार मिलियन टर्ण के आसपास हम इसमें उत्पादन करते हैं हलाकि बास बनाया लगाया किसलिए जाता है क्यूंकि लोगों के लिए रोजगार उपलब कराया जा सके बात करते हैं बेत असम केरल करनाटक पस्चमंगाल गुजरात और जम्मु कस्मीर में नमवा आईवनों म जोर रसी चटाई बैग इन सब चीजों के लिए बैत का उपयोग किया जाता है बैत का जो उत्पादन है वो हर जगा नहीं होता है बैत का उत्पादन कुछ विशेश स्थानों पर ही होता है जिसमें की असम केरल पहाड़ी छेत रहों पहाड़ी छेत रहों वहाँ पर बैत का उतुपादन किया जा सकता है इसके पाद आता है तेंद्व क्या था था रटा टेंद्व की बात करें तो तेंद्व के पत्ते प्त्त mundane जारकर्द जारकंड इवान हमारे मद्यप्देश में भी टेहंदू होता है बड़ जायतर तेहंदू है जो इसी प्रकार के जियां इसी प्रकार के जियां तेहंदू के पत्ते से हमारे यापर बिड़ी उद्योग तो मद्ध्य प्रदेश में बीड़ी उद्योग तेहंदू के पत्ते पर जिया तो मद्ध्य प्रदेश उडीसा, जारखान, इचतिसगर और पूरवी राजिस्थान में हमारे याँ पर तेहंदू के उद्योग के मद्ध्यम से लोग बहुत सारी कमाई करते हैं उससे वीडियो द्योक आ जाता है आकर दिखर जी नमस्कार बहुत अच्छे अब हम बात करते हैं घास चोथा नमबर पर लिखो घास क्या लिखोगे घास घास की बात करें तो हमारे यहाँ पर भी कई प्रकार की घास पाई जाती है कई प्रकार की घास पाई जाती है और प्रमुक घासों में कौनसी है कौशन या से आ चुका है विया सवाई ग्रास कौनसी सवाई घास बहुत अच्छे कौशन या से आ चुका है सवाई घास की बात करें तो अर्द हमालाय की तराई प्रदेश में और ऐसा ही question आया था मैंने पूरा असाधे हवेली पर भी करवा चुका हूँ कि जो हिमाला है उसके तराई के छेत्र मतलब तराई मतलब निचले छेत्रों में किस प्रकार की घास पाई जाती है सवाई का नाम लिख लो कोशन आएगा सवाई घास पाई जाती है ठीक है एली फ गास इस्पियर गास और उल्ला तरह पानि खास आ अदी और खसकर स घसकर इसपियर घास उल्ला खास पनी घास खसकर घास भरतपुर का उपयोगी गर्मी के दुनों में ठंडे परदों के लिए ये खस-खस घास कौपियों भी किया जाता है अच्छा खस-खस आपने देखी होगी खस-खस की एक परगारी घास है अगर आप देखें तो राजिस्थान के सवाई मादवपूर की बात कर ले या भरतपूर में बात कर ले तो इतनी उमरिया का जो छेत्र है ये चंदवा बोलते हैं हमारे यहां पर अगर आप लोकल भासा में अगर आप मद्वदेश के हैं तो इतना वड़ा सा एक घास होती है उसको खालोगे तो नीचे लंबी-लंबी जड़े निकलती है और वही खस-खस की घास होती है जिसका उप ठीक है डन आगई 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 क्लास आगई वापिस खस-खस के बाद हम बात करते हैं तेल की जिया एक तो तेल मिलता है जो जमीन से निकाला जाता है खरेंच तेल जिसको बोलते है तेल जड़ी बूटियों पौदो तदा वरक्षों का वियोग अनेक प्र खस-खस का तेल लेवेंडर का तेल नीबू घास का तेल पुदीने का तेल चंदन का तेल पचोली का तेल तारपीन का तेल और जायफल का तेल नाम लिख लो भाईया इतने सारे तेल प्राप्त की जाते हैं वनों से और इनसे कोशन आता है नीबू घास नीबू घास का तेल पुदीने का तेल, चंदन का तेल लेवेंडर, खसकस, चमेली पचोली, तारपीन, जाइफल ये सारे के सारे बनों से पराप्त की जाने वाले तेल है बहुत अच्छे ठीक है? चलने दो भई बहुत अच्छा, चलने दो, करेक्ट है, परफेक्ट है ठीक है? गुट ये अटक रहा है थोड़ा सा, कुछ वजह से नेट का इशू हो जाकता है लिख लिए, नाम लिख लिए, चलो भाई नाम लिख लो, चमेली, खसकस, लेवेंडर, नीबु घास, पुदीना, चंदन, पचोली ठीक है? जाइफल बहुत अच्छे अब हम बात करते हैं चपड़ा चपड़ा आप यूज़ करते होंगे जन्रली जब सरकारी लोग अपना बैक पैक करते हैं ना तो चपड़ा को भी योग करते हैं यह केरिया के लेका नाम के कीड़े द्वारा शावित किया जाता है जो परपोसी वरक्ष जैसे पलास, पीपल, कुशम, सीसो, कुल, गुलर, सीरस तथा बरगद के रस द्वारा पोशत होते हैं क्या बात कर रहा है जाब? यह क्या होते है? पीपल के, पलास के, कुशम, सीशा जो सीशा का पेड़ होता है, सीशम कुल, गुलर, सीरस ऐसे पेड़ों के उपर क्या होता है? एक केरिया होता है केरिया, इसके लेका नामक जो कीड़ा होता है लेका नामक जो कीड़ा होता है इससे स्त्रावित किया जाता है उसे बोलते हैं चपड़ा वो चपड़े का उप्योगम करते है जन्नली C लोगेरा लगाने के लिए ठीक है मैं एक बार JN तो लगाओ ज़रा attendance लगाओ ज़रा सब लोग फटा पर fast चलिए तो चपड़ा का लिखलो चपड़ा का लिखलो कामा जाएगा चपड़ा बहुत अच्छे लिखलो लिखते जाओ लिखते जाओ ठीक है चपड़ा शलक शलक बोलते हैं इसको शलक आगे देखोगे विश्व में लाख के उत्पादन में भारत का इकाधी पत्त है यह तो अपने आप में बड़ी ख़वार होगी ना साब जी शैलू जी कैसे अब आप ठीक हो सैलू जी बढ़िया सब बढ़िया रिकवर गी परफेक्ट विश्व में लाख के उत्पादन में भारत का इकाधिकार है इसका उपयोग रिसम की रंगाई चूडिया रंग युद्ध सामगरी पटाके ग्रामो फोन के रिकवर्ड मोहरी लाख विद्धत रोधक सामगरी जूतों की पालिस प्लास्टिक ढाचा इस्पिरिट बेकिंग एनेमल और जहाज में एंटी मोल्डिंग कमपोज़्टिरी बनाने आदी में किया जाता है बहुत अच्छे जी मिसरा जी बहुत बढ़िया अच्छा लगा सुनके सेलू जी ठीक है बहुत अच्छे तो प्लास्टिक नाचा इस्पिरिट बेकिंग चुदा लाख का यूज क्या करते हम लाख का यूज करते है चूणिया बनाने में बन्नो तेरी लखिया लाख की रहे बिल्गोर सही है ठीक है अंके जी नमस्कार चलिए लाख भी एक प्रकार की प्राकरतिक राल है राल रेजिन राल फिनियो रिगैमिक परजाती की वनस्पती का इस्त्राव है रेजिन नाम लिख लो ये सारे के सारे कोश्चनाते हैं बैटा साफ साफ इस पस्ट सब्दों मैं बोल रहा हूं मैं इनसे डारेक्ट कोश्चनाते हैं इनसे घुपा पर आए कुछ भी नहीं पूछते है राल फैनियोरिट गेमिक प्रजाती की वन एलकोहल में गुल जाता है जल में नहीं गुलता है एलकोहल में गुल जाता है परंतु एलकोहल में गुल जाता है हिमालाय के शंकुधारी पाइनवनों में राल का एकत्त्री करण और वालिजिक द्रश्टी से किया जाता है इसका अपयोग सामन बनाने में तदा कागज इसने रंग और श्याहिए बनाने में किया जाता है एक दम यह पर तो यह राल के उपियोग राल है क्या यह या लाख क्या है बास क्यों पियोग ही है भारत में क्या-क्या मिलता है इस पर रिदो कोस्र बनेंगे ना तबढ़ा दूंगा मैं कि चलिए अब यहां बढ़ते हैं कि गौंद गौंद जग लोग गौंद खाते तो हैं लोग गौंद खाते तो हैं लेकिन गौंद का उपयोग चिप काने में भी किया जाता है और अभी ठंड़े चल रही तो गौंद के लड़्डों खाई होंगे आपने तो यह बबूल से निकलती है के रोब से भी निकलती है मैक स्वीट और कटीरा से प्राप्त की जाने माली एक पेड़ काफ्षिस्ट पदार्थ है पेड़ से अटमेटिक मिकलता है अगर आप देखोगे ठीक है यह बबूल को थोड़ा सा काट के छोड़ दो तो उसमें से थोड़ा थोड़ा सा पानी तरह स्त्रावेत होगा और वो जम जाता है ऐसी कई सारी चीजे हैं जहांसे गौंद प्राप्त की जाती है इसका उप प्यों किया जाता है हम तो लड़ भी बनाते है गाद बोलते हैं लिकन गाद तो कीजणख को भी बोलते थे हैं जो तालाब में या फिर नदी में जम जाती है एक लिको भाई गौंद जो है यह बबूल से त्य मेक स्वीट और कटीरा से प्राप्स की जाती है चिपकाने वाल बनाज की रूप में एक और खास अनॉंसमेंट दोस्तों बड़ा अनॉंसमेंट है 26 जनवारी को साम साड़े साथ बजे जिया अभी हवेली पर आना तो मैं आपको इन्विटेशन दूँगा आपको जूम मीटिंग के बाद्यम से इसमें डली है की नहीं जो चेक करना पड़ेगा लेकिन जहां आप कमेंट कर रहे हो इसके उपर एक जो क्लिक करने पर आप अनकेड़ी बड़ा एक जुड़ जाओगे तो साड़े साथ बजे आपको जूम मीटिंग है इंडिया स्टॉप एजिकुटर के माद्धम से जिसमें मैं भी शामिल हूँ आपके लिए कुछ गाइ 273 पिर 26 जनवरी सबी विद्यार्थियों से निवेदन है कि आपको आना है और उस दिन बेहतरीन सेशन होगा उसका बैक टुबैक दो special classes होंगी और special classes माध्यम से आपको बहतरीन question भी करवाए जाएंगे ठीकर नए question एकदम करवाए जाएंगे हवेली क्या होती है हवेली होती है unacademy की free class उसकी link आप देखोगे तो जो आप comment कर रहा है उसको उपर एक नीली पट्टी आ रही है उस पर डारेक्ट आप जाके जोइन कर सकते हो मुझे आप हवेली पर चलिए अगला question कहां से बन सकता है देखिए हुआ है टкихyang कर सकते हुआ ही ciा मुझे हम बिल्तM पर याप कीiges समा अप बली मैं. अ. अब हुआ है अब है अब यह लिए टाइम हो गया पंता मिट बाकी अभी तो अब यह राहल जी अभी लाइट में चाले को लाइट वेस्ट हो जाएगी अपनी और अब अबुआ है टीनरशेंड है जोगत होनते हैं जो होती है जो भी कहां熱 कि वीओ करते हैं उसे बोलते हैं जो गेट याह जो होती है इनका जो प्राप्त के याक वी प्राप्तक प्राप्तो marketing है यह प्रीजी है क्या बात करो इंडियन क्यों लिखा हुआ है क्योंकि हमारे यहां पर उतनी अच्छी क्वाल्डी की बादाम नहीं होती है तो हमारे यहां पर बादाम चेनेश्टन के च्छाल मैंग्रोव इन सब चीजों से कही सारी से प्राप्त की जाती है जैसे की चर्म शोदक कौप योग खालों या चमणों के प्रोटीन के इसकंदन के लिए किया जाता है जिसमें पृत्रोधी चमणे का उत्पादन किया जा सके यानि कि ऐसा चमणा बनान जाता है इसे बोलते हैं चमणा पकाना क्या बोलते हैं चमणा पकाना तो हलके वनस्पती चर्म सोदक की वदानता चमणों के उत्पादन में देखी जा सकती है जैसे की मैंग्रोव सुंद्री विरक्ष ठाट एवेरम स्मैक अरजुन इंडियन अलमंड बेर कुडपा अलमं इसे करते हैं चमणा भी पकाना है तो विरक्षो कभी योग हो रहा है अगया चलिये आज चंटी और जालू पोचा वाली दोनों इनी आई है काथ्व प्मार जीविन यहां इनको बुराओ ज़रा इसे जालूपोचा लगवाना आयार हुवेली पे हवेली का टाइम हो ज़्या है क्था खेर क्था खेर खेर के लकड़ी से पराप्त किया जाता है खेर जो पान में लगा जाता है कत्था चूने के साथ लगाते ना वो मत्यप्रदेश, 36 जर्कंट गुझरात विहार में पाया जाता है इसका मत्पूर कारखाना बरेली उत्त्रपदेश तदा शिवपूरी मत्पदेश में है। एक बानमोर में मुरेणा में भी आ बीर लेकिन शूपूरी बानमोर डो राता है तो शूपूरी में कठे का कलकान सरकारी को लिखना है तिस्टे का इस ज़सा म invers ठीक है शौट में बहुत सारी चीज़ें पढ़ा रहा हूं जो आपको बहुत सारा नहीं पढ़ना पढ़ेगा वनों के उत्पास से भारत के वनों से इतनी कोशन आएंगे ठीक है बागी हम पिर वनीती के बारे में क्यों बनाई जाई वनीती हमने बताई दी आपको कि इन सब सब्चाषा सब्चाषा नहीं है रहा हम सबको मालुम है हम खाते भी है जामन बेर गुदल यह फल है आवला इमली खिर्नी करोंदा खजूर बहुत सारी चीज़ें होती है और हम बात करें तो बहुत सारी फज़े सब्जी अभी है गोभी बेंगल अलुटमाटर ठीक है पथ अब बात करते हैं आपने नाम सुनाओगा चारागाह का यहां से कौशन बन सकता है क्योंकि हर जगा पर चारागाह अब नहीं बनाए जाते चारागाह के लिए सपेशल जमीन दी जाती है के जारागाह के लिए सपेशल जमीन दी जाती है तो चारा概ह बन घरेलू के लिए चारागाह होते हैं पर्शुवों द्वाराद कि रूख में चिन्यनत कर दिया जाता है लोग वहीं पर अपने धोरबचेरु भरबचेरु मतलब पश्चु वहाँ पर छोड़ के वहाँ पर चरवाँ चरने के लिए छोड़ चकते हैं सब जगाँ पर चरने के लिए परमिसन नहीं है ठीक है तो ग्रास लेंड क्या हो गया यहा चारा गाह तो फॉरेस्ट अ ठीक है ग्रास लेंड यह यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है बिल्कुल सही तरीके से ठीक है तीस हजार ट्री एनिमल्स एंड माइक्रोडियों के लिए यह सब आवास है यहाँ पर लोग छोड़ दिये आते हैं पसुपक्ची यहाँ पर निवास कर सकते हैं सब्सक्राइब करो क्योंकि बहुत जल्द मैं आपको पढ़ाने वाला हूं साइंस एंटेक वाला जो साइंस वोड़के टेक्निकल वेल्ड़ पूर्थन दिखिए वह और कम्प्यूटर ठीक है बदाब जुड़े रहे हैं मारे साथ वन तता जलवायू तापमान प्रतक्ष रूफ से वनों की मौजूदगी को क्या करता है प्रभावित करता है इसलिए वन जो है जलवायू की ऊपर बहुत डिपेंडेंट है वन कहा सगन होंगे विरल होंगे ये डिपेंड करता है वहांगी भुमी पर और वहाँ पर ओने वाली बारस पर जहां भारस बहुत कम होती है वहाँ पर बन बिलकुल नहीं पाहे जाते है जैसे का हम बात करें मरुस्तली चेत्रों में लेकिन जहां बहुत ज़्यादा बारिस होती है वहां पर बन तो पाए जाते हैं अगर वहां पर भूमी उपलब्द है तो जैसे कि आप पहारी छेत्र जो हमारे असम में गाला है मिर्जोरम इस एरिया में बन जाता मिलेंगे हिमाला साइट भी मिलेंगे लगिन नीचे आते आ सकते हैं क्या राष्टी वन नीटी है तो ऐसा नहीं है कि वन की नीटी या वनों के लिए नियम कानून हमने ही बनाए ये बहुत पहले जिया ये बहुत पहले सन 1855 में लाण डलहोजी ने पूरे देज में वनों के संदक्षड के लिए नियम बनाए थे सुन्या गया भारत में पहली वन नीटी की बात करें तो 1855 में वनों के संदक्षड के लिए नीटी बनाई थी इसके अंतरगत मलाबार की पहाड़ियों में बबूल और निलगिरी के पेड़ लगाए गए इसी दिश्डशा में 1865 से 888 में वन अधिनियम का निरमान किया गया पूरेस्ट एक्ट अट्रा सू एक्ट में बनाया गया लेकिन वनों के संदक्षड की नीती जो है अटरा सो पचपन में तो संद्रक्षर के लिए नियम बनाये गए थे लेकिन वन का या फॉरेस्ट एक्ट की बात करें तो 1888 में वन का फॉरेस्ट एक्ट बनाया गया था यह बहुत पहले ही बना दिया चुका था बहुत अच्छे से लुजी जोती जी अच्छा पढ़ रहा है आप लो ठीक है अब यहाँ पर आप देखोगे तो राष्टिय वननीती 1894 में जब लॉर्ड एलिंग्स दुती है वाइसराय था कौन था लॉर्ड एलिंग्स दुती है सेकेंड ठीक है तब भारत सरकार ने पहलिए वननीती की गोजना की ठीक है भारते सरकार ने अब यह भारत सरकार की गर्ड बात करें तो मुष व अठ्रा सो चोराननवे में किसके समय की लॉर्ड एलिंग दुती ही है लॉर्ड एलिंग एल्गिन लॉर्ड एल्गिन लॉर्ड एल्गिन सेकेंड है लिखो नाम काम आएगा लिखो जल्दी फटावर फास्ट चीक है लॉर्ड एलिंग तो अठ्रा सो चोराननवे में जब एलिंग एल्गिन दुतीय वाइसरा थे तब सरकार ने पहली वन नीती की गोशना की इसके अंतरगत एक विकास समीती और सभी प्रांतों में वन विभाग याने की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वन विभाग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का गठन किया गया बहुत अच्छे राष्ट्रिय वन नीती फिर उन्नीस सो बावन में सुतंत्रता के पस्चात अब यह तो अंग्रेजियों ने कर दी थी सुतंत्रता के पहली बार राष्ट्रिय वन नीती की गोड़ना की गई तो सुतंत्रता की गई उन्नीस सो बावन में उसके पहले कप की गई थी आठाव चुरान में लिखो मैंने बहुत पहले बताया था कि बहुत सारी चीजों के लिए बनाए जाती है उद्देश होते हैं तो उद्देश क्या है कि भूमी की उत्पादक छमता का हिरास किये बिना अत्यादिक उत्पादन जादा यूज कर लेंगे तो खतम हो जाएंगे या पिर यूज कर लेंगे तो खतम हो जाएंगे या फिर यूज नहीं करेंगे तो इंसान कहां जाएंगे बैचारे तो करना तो है ना तो वन उत्पादों की आप पूर्ती सुनेशित करना की प्रॉपर तरीके से वन जो भी हमको चाहिए वो मिलता रहे रक्षा संचार उद्योगों के लिए आवश्यक वन उपलब्द करवाना वन उपलब्द करवाना पहाडी छेत्रों में 60% छेत्र पर मैदानी छेत्रों में 20% छेत्र पर वन सुनेशित करना ताकि नियूंतम राष्टिय औसद वन छेत्र 33% हो सके आवश्यक्ताओं से समझस रखते हुए अधिक्तम वार्सिक आयप्राप्त करने के लिए वनों का प्रबंदन करना ठीक है हो गया आवश्यक्ताओं से समझस रखते हुए अधिक्तम वार्सिक आयप्राप्त करने के लिए वनों का प्रबंदन करना तो यार देखो ऐसा है कि आवशक्ताओं कि आप पूर्ते भी होती रहे और वनों का राज भी ना हो अगर हम जादा बन काट लेंगे तो खतम हो जाएंगे और नहीं यूज़ करेंगे तो इंसानों को चाहिए तो भई या इमारती लकडी भी चाहिए अब वनों से अधिक्तम आए प्राप्त करना सरकार का लक्ष हो गया है कि वनों से अधिक्तम आए गौर्मेंट को ही जाए ये पहले क्या होता था कि लोग क्या करते थे अच्छे देंगो वनों का वर्गी करन में अधिक्तम आये तो kल की क्लास देखे बिना ये मत देखना भाई जिनने नहीं देखिए देख ले ना वरे को वरगी locks उसके बादह पर आउंगे तो ज्दम जा आएगा 1952 से 1980 के बीच क्रसी फसल के अंतरगत आने वाला चेत्र 11,187 लाख हेक्टेर से बढ़कर अब कितना कर दिया गया है 1429 ते समलब 4 लाख हेक्टेर कर दिया गया है क्रसी फसलों के अंतरगत 242 242 242 लाख हेक्टेर यह व्रद्धी ग्रामीड चेत्रों में बना चेत्र भूमी को व्रक्ष भीहिन प्राप्त करने से की गयी थी कहने का मतलब यह कि ग्रामीड चेत्रों में जितनी भी बना चेत्र भूमी थी उसको हटा कर क्या कर दिया गया है क्रिसी फसलों के लिए इतना लाख हेक्टेर छेतर है फसलों के लिए बना दिया गया तो बन तो कटे होंगे न यही है कि भूमी को व्रक्ष भीन करके प्राप्त की गई थी लेकिन अब व्रक्षा रोपन के बाद हमने कई सारे वनों को से हरावरा करने की कोशिश किये जिनमें हम सफल भी हुए है पहली वन्नीती 1952 में और दूसी वन्नीती 1988 में 1988 में लिक लो भईया क्वंचन यासे भी आते हैं चलिए भईया राष्ट्रिय वन नीती दूसरी 1988 में तो 1952 की 1952 की राष्ट्रिय वन नीती को संसोधित करके 1952 की राष्ट्रिय नीती 1988 की गोशला की गई बहुत अच्छे 1988 की गोशला की गई इसका प्रमुक्लच्छ था पारिसितिक संदुलन और पुनर स्थापन के माध्यम से परियावण का इस्थाइत बनाए रखना प्राकरतिक संपता का संदक्छड करना व्यापक व्रक्षा रोपड करना और सामाजिक वान की कारकमों के माध्यम से वनों को रक्षा करना बहुत अच्छे बीटा लिखो इसको लिखलो लिखलो अच्वपड लिखलो कि नदियों जीलों और अन जालाओं के मांगर के भूमी का कटाओ जिसको बोलते हैं स्वाइल इरोजन ये लेंड इरोजन इसको नियंत्रित करना वन संदर्चन एतु जन सहिबागीता को बढ़ाना यैंने कि इस्किंती का उत्यश्य ये भी था कि कम से कम हम क्या करें लोगों को अवैर करें कि वन को संदर्चन के से दिया जा सकता है कि वो उसमें होगी फिर उसके अंदर हम मैं भी क्योंकि मैं नहीं लगाया होगा है इन नहीं लगाया होगा चलिए तो यह सारे इसके क्या थे वो थे इंपोर्टेंट मतलब जरूरी थी अब वन जंदन के अंदर देहरादून में हैं हमारा भारत का कि इसके इसकी इस साबना 160 में इंस इं पिरियार्फ रूज एच्टि גם मैं की गई थी जह सब जगा नहीं मिलेगान लिक लूप झा तो डेरा दूंको कि कीज़े हैं उन पर आपको सब्सृल लेना है या आपकोил नंशपर скор Response कर नहीं है और 26 तारीक को जिया 26 जनवरी को special offer है 25 तारीक आज से लेके अगर कल तक आज कल 26 तारीक बिलकुर बता दूँ मैं आपको लिख लो बेटा अनकेडमी पर 25 से 27 तारीक तक अगर आप subscription लेते हैं तो आपको किसी भी एक साल का subscription ले या दो साल का 6 माईने additional आपको मिलने वाले हैं तो एक साल दो साल की बात करें या खित्त की बात करें आपको additional फाइदा मिलने वाला है लेकिन प्लस का फाइदा क्या पर यह बता दूँ तो अनकेडमी पर complete syllabus मिलेगा unlimited mock test मिलेंगे pdf notes मिलेंगे डाउट क्रिंग सेशन बहुत सारा test series मिलेंगी आपको डेट्स कोर्स MPPSC में सब कुछ मिलेगा और आप देख सकते हो कि घरवेटे top class education नाम मात की फीज में क्या top class education नाम मात की फीज में आपको सब्सक्राइब कोड आपको लगाना है ठीक है सबको मालूम है जो वीडियो को लाइक शेयर करते जाना कोड आपको लगाना है ठीक है चलिए बहुत जल्दी आपके लिए previous year's questions भी MPPSC के लिए लेकर आने सब्सक्राइब करो और मुझे फॉलो कर लो माँ पर फूरी free classes मिल जाएंगी मेरी और दूसरों की